Hello students, this is additional question number two. कह रहा है two person manage to push a motor car of mass 1200 gram. पहले सबसे पहला काम किसी भी न्यूमेरिकल में क्या करना है, जो आपको गिवन है उसको आप लिख लो। कितना mass दिया है, mass is 1200 kilogram at a uniform velocity. अब देखो यूनिफॉर्म वेलोसिटी मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट है, आपको पता है वेलोसिटी कांस्टेंट है, इसका मतलब acceleration ज़ीरो है बॉडी का, और अगर बॉडी का acceleration ज़ीरो है इसका मतलब बॉडी पर लगने वाला नेट फोर्स भी क्या है, net force is also zero. ठीक, अब आगे बोल रहा है, अच्छा अभी आ गए अपन रुक जाते हैं, ठीक, चलो पढ़ लेते हैं। The same motor car can be push by three person to produce an acceleration of इतना। What, what force does each person push the motor car? Assume all the three person push the motor car with the same muscular effort. पहले अपन फर्स्ट पार्ट करते हैं, ठीक, जब दो लोग पुश कर रहे हैं, कह रहा है हर पर्सन का फोर्स सेम है, तो अपन ये मान लेते हैं कि let the force applied by each person, force by each person is F. अब आप ध्यान से देखो, मान लो ये आपकी motorcar है, this is the motorcar, ठीक, ये आपकी motorcar है, इसको दो बंदे पुश कर रहे हैं, ये लगा फोर्स एफ और ये लगा फोर्स एफ, तो टोटल फोर्स कितना लग गया बेटा, F plus F two F. लेकिन टू एफ फोर्स लगाने के बाद भी बॉडी की वेलोसिटी कांस्टेंट है, मतलब acceleration ज़ीरो है, मतलब नेट फोर्स ज़ीरो है। अब नेट फोर्स ज़ीरो कब होगा भाई, ये दोनों फोर्स का डायरेक्शन तो सेम है। जब मेरे पास कोई ऐसा फोर्स होगा जो मोशन को अपोज कर रहा होगा, और आपको पता है जब भी कोई गाड़ी रोड में चलती है तो कौन सा फोर्स मोशन को अपोज करता है, वो होता है फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। ठीक, अब सुन लो, अब मुझे यहाँ पे पता है कि नेट फोर्स ज़ीरो है, तो अगर मैं पुट करूँ अपना net force F N, N for net is zero. अब नेट फोर्स अपन कैसे निकालते हैं, जो फोर्स सेम डायरेक्शन में लग रहे हैं उसको ऐड कर दो और जो ऑपोजिट में लग रहा है उसको माइनस कर दो। तो सेम डायरेक्शन वाले फोर्स हो गए दोनों बंदों के, तो अप्लाइड फोर्स कितना हो गया, F plus F two F minus friction कहाँ लगता है, friction always opposes the motion, तो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन को अपन माइनस कर देंगे। Friction is always represented by the small letter F. तो आपको क्या मिलेगा, Two F is equal to F. ये आपको एक पहली इक्वेशन मिल गई, इसका भी काम आएगा आगे, ठीक। मतलब जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है वो अप्लाइड फोर्स के बराबर है, इसीलिए नेट फोर्स ज़ीरो हो गया और बॉडी एक यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रही है। अब क्या रहा है, सेकंड केस में आते हैं। सेकंड केस क्या बोल रहा है, the same motor car can be pushed by three person to produce an acceleration of zero point two. अब कितने बंदे फोर्स लगा रहे हैं, तीन, लेकिन अब नेट फोर्स ज़ीरो नहीं है, अब एक नेट एक्सेलरेशन लग रहा है, और कितना लग रहा है, zero point two is the acceleration. तो क्या होता है नेट फोर्स का फॉर्मूला, अब नेट फोर्स का फॉर्मूला आ जाएगा F N is equal to M into A. अब तो ज़ीरो नहीं है। अब सुनो, अब कितने लोग पुश कर रहे हैं इस motorcar को, ये आपकी motorcar है, इस motorcar को अब तीन लोग पुश कर रहे हैं, तीन लोग, एक दो तीन। तो कितना आ गया force, F plus F plus F, तो टोटल फोर्स कितना हो गया, थ्री एफ। अब मेरी एक बात आप ध्यान से सुन लो, इसको अपने मन में बैठा लो, ये हमेशा आपके काम आएगा कि अगर किसी भी ऑब्जेक्ट पर फ्रिक्शन लग रहा है तो इससे मतलब नहीं है कि एक बंदा लगा रहा है फोर्स, कि दो लगा रहे हैं, कि मियाँ बीबी लगा रहे हैं, कि पूरा परिवार लगा रहा है। जो फोर्स लग रहा है फ्रिक्शन का वो हमेशा सेम रहेगा, वो कितने लोग फोर्स अप्लाई कर रहे हैं उससे उसका मतलब नहीं, वो हमेशा कांस्टेंट रहता है, ठीक है। तो अब देखो, अब तीन लोग फोर्स लगा रहे हैं तो इस तरफ वाला फोर्स थ्री एफ हो गया, फ्रिक्शन तो अभी भी लगता रहेगा इस तरफ, तो नेट फोर्स कितना हो जाएगा, applied force minus force of friction is equal to M कितना दिया है ट्वेल्व हंड्रेड, ए कितना दिया है ज़ीरो पॉइंट टू, ठीक। अब three F force of friction की आपको वैल्यू कितनी मिल गई फर्स्ट इक्वेशन से, this is equal to two F, multiply कर दो, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, एक डेसिमल का ज़ीरो कट गया, आ गया two F, two forty, three F minus two F आ गया F is equal to two forty newton. तो क्वेश्चन में वही आपसे पूछा है, with what force does each person push the motor car. तो आपका एफ था, force applied by each person, आ गया आपका answer two forty. I hope this question is clear to you. और आपको कोई भी डाउट हो आप मुझसे मेरे चैनल पे वो डाउट पूछ सकते हो, ठीक। और ये हल्का इधर हो गया, बुरा मत मानना। तो you can ask that doubt on my channel. There is also the Telegram link to my channel. You can also have my phone number, it is given there. और वीडियो पसंद आया हो तो please share it with your friends. Thank you, bye bye.